यहेचकेल भविश्वक्ता की पुस्तक अध्याई 31 ग्यारववे वर्ष के तीसरे महिने के पहले दिन को यहोवा का यहवचन मेरे पास महुचा। हे मनुश्र के संतान, मिस्र के राजा फिरोन और उसकी भीड से कह, अपनी बढ़ाई में तू किसके समान है? देख, अशुर तो लबानोन का एक देवदार था, जिसकी सुन्दर सुन्दर शाखे घनी चाया देती और बड़ी उची थी, और उसकी फुनगी बादलों तक पहुची थी, जल ने उसे बढ़ाया, उस गहरे जल के कारण वह उचा हुआ, जिससे नदिया उसके स्थान के चा रुक्षों के पास पहुचती थी, इसकारण उसकी उचाई मैदान के सब रुक्षों से अधीक हुई, उसकी तहनिया बहुत हुई, और उसकी शाखाये लंबी हो गई, क्योंकि जब वे निकली, तब उनको बहुत जल मिला, उसकी तहनियों में आकाश के सब प्रकार के पक् जन्मते थे, और उसकी चाया में सब बड़ी जातिया रहती थी, वह अपनी बढ़ाई और अपनी डालियों की लंबाई के कारण सुन्दर हुआ, क्योंकि उसकी जड बहुत जल के निकट थी, परमेश्वर की बारी के देवदार भी उसको न छिपा सकते थे, सनोबर उसकी तहनीों के समान भी न थे, और न अर्मोन व्रुक्ष उसकी शाखाउ के तुल्य थे, परमेश्वर की बारी का भी कोई व्रुक्ष सुन्दरता में उसके बराबर न था, मैंने उसे डालियों की बहुतायत से सुन्दर बनाया, यहां तक कि एदेन के सब रुक्ष जो पर्देशी जातियों में भयानक लोग हैं, वे उसको काट कर छोड़ देंगे, उसकी डालिया पहाडों पर और सब तरायों में गिराई जाएगी, और उसकी शाखाए देश के सब नालों में तूटी पड़ी रहेगी, और जाती-जाती के सब लोग उसकी चाया को छोड़ कर चले जाएग उस किरे हुए रुक्ष पर आकाश के सब पक्षी बसेरा करते हैं, और उसकी शाखाओं के उपर मैदान के सब जिवजन्तु चड़ने पाते हैं, यह इसलिए हुआ है कि जल के पास के सब रुक्षों में से कोई अपनी उचाई न बढ़ाए, न अपनी फुनगी को बादलो तक पहुचाए, और उन में से जितने जल पाकर दुड़ो हो गये हैं, वे उचे होने के कारण सीर न उठाएंगे, क्योंकि वे भी सब के सब कबर में गड़े हुए मनुशों के समान पृत्यु के वश करके अधोलोक में डाल दिये जाएंगे, परमेश्वर यहोवा यो कहत जिस दिन वह अधोलोक में उतर गया, उस दिन मैंने विलाप कराया, और गहिरे समुदर को ढाब दिया, और नदियों का बहुत जाल रुख गया, और उसके कारण मैंने लबानोन पर उदासी छा दी, और मैंदान के सब रुक्ष मुर्चित हुए, जब मैंने उसको कबर में गड़े हो के पास अधोलोक में फेक दिया, तब उसके गिरने के शब्द से जाती-जाती थर्थरा गई, और एदिन के सब रुक्ष अर्थात लबानोन के उत्तम-उत्तम रुक्षों ने, जितने उससे जल पाते हैं, उन सब होने अधोलोक में शांती पाई, वे भी उसके स बीच उसकी चाया में रहते थे, सो महिमा और बढ़ाई के विशय में एदिन के वुक्षों में से तू किसके समान हैं, तू तो एदिन के और वुक्षों के साथ अधोलोक में उतारा जाएगा, और खतना ही इन लोगों के बीच तलवार से मारहो के संग पढ़ा रहेगा, फ झाल झाल